गाइस लास्ट 6 तारीख की बात है, हुआ कुछ यूँ था कि जिम जा रहा था मैं और रास्ते में वहाँ पे स्टॉप लगा हुआ था पुलिस वालों का पदमपुर साइड में। तो हुआ क्या, शाइन पे था उस टाइम एंड बाइक की फॉग लाइट भी जल रही थी क्योंकि काफ़ी स्मोक था सड़क पे, धुआं था, इस कारण मैंने फॉग लाइट जला रखी थी। तो वहाँ पे जाते जैसे ही क्रॉस किया मैंने उसे, पुलिस वाले ने रोका और रोक के काफ़ी रूडली बात किया उसने मेरे से। उस टाइम अंधेरा था, लगभग बज रहे होंगे शाम के 7 साढ़े 7, तो इतना कुछ विजिबल नहीं था और शूट नहीं कर पाया मैं उस चीज़ को। बट हुआ कुछ यूँ कि उन्होंने मेरा फॉग लाइट का चालान कर दिया और जो डॉक्यूमेंट्स थे मेरे पास वो लगभग सारे डिजिटल वॉलेट में थे। तो पुलिस वाले का कहना था कि ये मान्य नहीं है, लेकिन ऐसा है नहीं, क्योंकि जो ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट के रूल्स एंड रेगुलेशन है उनके अंदर ये साफ साफ लिखा हुआ है कि अगर आपके जितने भी पेपर्स हैं गाड़ी के और आपका ड्राइविंग लाइसेंस अगर डिजिटल लॉकर में है तो वो मान्य होंगे। बट ऐसा वहाँ हुआ नहीं, तो काफ़ी देर तक बहस चलती रही। उन्होंने कहा कि आपका पेपर्स का चालान कटेगा, आरसी नहीं है आपके पास। और था मेरे पास सब कुछ। मैंने कहा आप चालान काट क्यों रहे हैं? तो उन्होंने कहा आपकी फॉग लाइट जल रही है। तो मैंने कहा भाई फॉग लाइट जल रही है तो फॉग लाइट का काटिए ना, आप पेपर्स का क्यों काटिए, डॉक्यूमेंट सारे पूरे हैं। तो उन्होंने कहा फिजिकल डॉक्यूमेंट होगा कोई आपके पास। मैंने ड्राइविंग लाइसेंस दिया तो देते उसने चालान काट दिया। एंड उसका लास्ट डेट था 10 तारीख को और आज हो रही है 13 तारीख, तो आज उसे लेने जा रहे हैं। तो देखते हैं क्या कुछ होता है क्या कुछ नहीं। तो दिन की शुरुआत होगी पुलिस स्टेशन से। So hey what's up guys, you are watching RC17 vlogs. So basically guys fog light का रूल होता है कि आपकी जो बाइक पे फॉग लाइट है वो आपकी हेडलाइट से नीचे होनी चाहिए। वैसे ही मैंने लगाई हुई है बिल्कुल, उनका फोकस भी रोड के ऊपर है, बट वो वाइट लाइट है तो वाइट लाइट इंडिया के अंदर इलीगल है, इसलिए उस पर चालान हुआ। सो गाइज मेरे जो शाइन पे जो फॉग लाइट्स लगी है, अगर आपने उनका वीडियो नहीं देखा है मॉडिफिकेशन वाला तो ऊपर आई बटन में लिंक दे रहा हूँ, वहाँ जाके आप चेक कर सकते हैं, आपको पता चल जाएगा कि कौन सी फॉग लाइट पे चालान हुआ है। तो चलते हैं अब डायरेक्टली पुलिस स्टेशन की तरफ।
सो गाइज़ अभी फ़िलहाल बैठा हूँ पुलिस स्टेशन में because जो ऑफिसर चालान सबमिट करवाते हैं वो अभी आए नहीं हैं। तो जैसे ही वो आएंगे उन्हें ये स्लिप दिखाएंगे और फिर इसका जो फ़ीस है, अमाउंट है, वो सबमिट करवाएंगे।
सो गाइज़ अभी फ़िलहाल आया हुआ था मैं गौशाला, गुड़ वगैरह खिलाया अभी पशुओं को, छोटे पशुओं को, और हर तरफ ये देखिए आप भरा पड़ा है। तो करना चाहिए थोड़ा बहुत ऐसे, आप भी किया करो, मंथ में 1-2 बार ज़रूर करना चाहिए।
The next day.
सो अभी फ़िलहाल गाइस आया हूँ जस्ट अभी अभी गंगानगर से और इतनी बुरी कंडीशन है, रात के बज रहे हैं 9 और रास्ते में हो रही थी बारिश, तो पूरा भीग चुका हूँ मैं इस ठंड में। शूज़ मैंने टैन कलर के पहन रखे हैं बट ये अब कैमल कलर के हो चुके हैं, इस कलर के थे ये देखिए भीग के। एंड जो मैंने पैंट पहन रखी है वो इस कलर की थी और भीग के हो चुकी है इस कलर की।
क्यों गया था, थोड़ा सा कुछ सामान लेना था। एक तो मैंने अपने लिए वॉच लेनी थी और साथ में परफ्यूम वगैरह लेके आया हूँ मैं कुछ, तो वो इसके अंदर है, वो दिखाऊंगा मैं आपको। एंड साथ में थोड़ा सा हेयर में वर्क करवाया, स्पा वगैरह लिया है, तो वो सब करवा के जस्ट अभी अभी आया हूँ। अभी कपड़े ही नहीं खोले हैं, अभी जस्ट अभी आके रुका ही। सो फर्स्ट ऑफ ऑल जैसा कि आपने देखा थंबनेल के ऊपर कि fasttrack का जो मेरा कलेक्शन है उसके अंदर एक और चीज़ जुड़ चुकी है। आज मैं fasttrack की एक और वॉच लेके आया हूँ, तो काफ़ी सारे आइटम्स हो चुके हैं fasttrack के मेरे पास। तो जितना भी कलेक्शन है fasttrack का वो सारा मैं आज आपको दिखाने वाला हूँ। तो जल्दी से कपड़े वगैरह चेंज कर लेते हैं, फिर आपको मिलते हैं।
2,000 years later.
So guys finally सभी प्रोडक्ट्स को हमने लाइन अप कर लिया है, आप मेरे पीछे देख सकते हैं। तो अभी वन बाय वन करके आपको एक एक करके सभी के बी रोल्स मैं दिखाने वाला हूँ। तो चलिए डायरेक्टली प्रोडक्ट्स की तरफ।
तो ये है अपना वॉलेट fasttrack की तरफ से, एंड इस तरह से ये अंदर से कुछ है। और इसके अलावा यहाँ पे है अपने शेड्स, जो कि देखने में कुछ इस तरह लगते हैं। आपने लगभग हर वीडियो में मेरे पास यही शेड्स देखे होंगे। तो ये fasttrack की ओर से हैं। एंड नेक्स्ट अपनी है ये वॉच, जिसे कि डेली रूटीन के अंदर कैजुअली मैं यूज़ करता हूँ। एंड इसके साथ जो कल लेके आया था वो वाली वॉच ये वाली है।
ये मेटल के अंदर है, काफ़ी अच्छी इसकी क्वालिटी है, पूरी जेड ब्लैक है ये मैट कलर के अंदर। और इसके अलावा टाइटन का एक प्रोडक्ट है, ये भी मैं कल लेके आया था, परफ्यूम है डार्क स्किन की तरफ से एंड ये है टाइटन का। तो आपको बताना चाहूँगा ये टाइटन और fasttrack दोनों एक ही ब्रांड है। fasttrack टाइटन से ही निकला है, तो दोनों का ऑलमोस्ट एक ही है, यानी पेरेंट ब्रांड है टाइटन, उसका सब चाइल्ड ब्रांड है fasttrack. तो इसलिए मैंने इसके अंदर टाइटन को भी इन्वॉल्व किया क्योंकि कल ही ये लेके आया था ये वाले दोनों प्रोडक्ट। एंड सो फाइनली अभी तो ये है अपना fasttrack का कलेक्शन। इसके अंदर दो चार चीज़ें और ऐड होने वाली है जल्दी, जैसे ही वो ऐड होंगी मैं आपको अपडेट देता रहूँगा। सो ये था फाइनली गाइज अपना fasttrack का कलेक्शन। इसके अलावा काफ़ी सारी एसेसरीज यूज़ करता हूँ, बट ये वाली वो हैं जो fasttrack की हैं। बाकी इसके अलावा काफ़ी सारे और भी प्रोडक्ट्स मैं यूज़ करता हूँ, उनको मैंने अभी नहीं दिखाया। एंड इस तरह की वीडियोज़ अगर आप इन फ्यूचर में चाहते हैं कि ब्रांड स्पेसिफिक हो, जैसे आज जितना भी दिखाया सारा fasttrack का था, तो इस तरह की अगर आप मेरी कलेक्शन वीडियोस देखना चाहते हैं तो मेक श्योर नीचे कमेंट करके मुझे बताइए अगर आपको ये वाला कंटेंट अच्छा लगा हो तो। एंड साथ ही साथ सब्सक्राइब करके जाइएगा RC17 vlogs को, क्योंकि इन फ्यूचर इसी तरह के काफ़ी सारे कंटेंट आते रहेंगे। एंड मेरी पर्सनल लाइफ के बारे में अगर आप अप टू डेट रहना चाहते हैं तो मुझे फॉलो कर सकते हैं instagram पे और Facebook पेज पे। वहाँ पे मैं regular day by day stories वगैरह पोस्ट करता रहता हूँ। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट संडे एक बिल्कुल इंटरेस्टिंग से वीडियो के साथ। तब तक के लिए अलविदा लेते हुए जय हिंद, जय भारत।